सुप्रभात, नमस्कार, गुड मॉर्निंग। JASSI TECH में आप सबका हार्दिक स्वागत है। Wednesday thirty first of January two zero two four, बुधवार का दिन है, 31 जनवरी 2024 है तारीख, और आज होनी है bank nifty की एक्सपायरी। और सबसे पहले तो आप यही जानना चाहेंगे कि क्या कोई गैप अप हो सकता है या गैप डाउन या flat, flattish to bit of positive bias के साथ ओपनिंग हो सकती है, यानी कि छोटा मोटा गैप अप हो सकता है। बट प्रश्न ये तो है ही नहीं कि गैप अप होगा या नहीं होगा। प्रश्न तो ये है, क्योंकि ये सवाल उन्हीं का होता है जो कल होल्ड करके गए होंगे। जो होल्ड करके गए हैं उनको शायद ही कुछ मिले। कारण क्या है? कारण ये है कि कल अगर आप देखोगे, कल जितने भी even out of the money भी जो थे वो भी ऐसा लग रहा था जैसे बहुत ज़्यादा इन द मनी का प्रीमियम था। आउट ऑफ द मनी जब मैं बात करता हूं, अगर आप बात कीजिएगा bank nifty की ही, bank nifty में ही कल प्रीमियम्स ऐसे थे कि पूछिए मत। लास्ट टाइम पे 45, 360, 367 पे क्लोजिंग आई है, वो भी एडजस्टेड क्लोजिंग है, उससे भी कहीं नीचे हम वो हो रहे थे। और आप ये देखिए कि 45 367 ही मान लूं अगर मैं, और 45 500 की अगर बात करूं तो 45 500 की जो कॉल है, 45 500 की भी जो कॉल थी जो कि लगभग 250 पॉइंट ऊपर है, वो भी 142 रुपीस पे क्लोज हो रही है। तो that is the kind of premiums that one has had to pay yesterday. और 45 500 की कॉल अगर आप इस भाव पे देख रहे हैं, पैंतालीस चार सौ की एक सौ बयासी पे और पैंतालीस तीन सौ की दो सौ बीस, दो सौ उन्नीस, दो सौ बीस, मतलब हैवी प्रीमियम्स, हैवी प्रीमियम्स। वहीं अगर पुट साइड की बात करूंगा तो 45,000 की जो पुट है, 45,000 की पुट तो भाई बिल्कुल extreme out of the money है ना, वो भी एक सौ सत्ताईस रुपये नब्बे पैसे पे है, वन ट्वेंटी सेवन रुपीज़। ऐसी 45,300 की जो पुट है वो दो सौ बावन रुपये है। What is the logic? Huge premiums, huge premiums. तो मतलब कल कोई स्ट्रैडल राइट करके गया है तो वो आज वो अच्छा पैसा राइट करके गया, मैं ये नहीं कह रहा कि लॉन्ग करके गया है, कोई शॉर्ट करके गया स्ट्रैडल को, तो वो आज हो सकता है अच्छा पैसा बना ले। चलिए खैर कोई बात नहीं, हमको बात करनी है nifty के लेवल्स की, उसके बाद करेंगे bank nifty. bank nifty पर बातचीत करेंगे ऑप्शन चेन पर, लेकिन सबसे पहले nifty के लेवल्स की। ये याद रखिएगा कि इक्कीस पाँच सौ बाईस पे कल क्लोजिंग हुई है। 21,500 remains as an excellent support. इक्कीस पाँच सौ के नीचे जाता है तो भाई फिर दिक्कत आ जाती है। इक्कीस पाँच सौ के नीचे किन स्थितियों में जा सकता है? दो स्थितियां हैं, दो ही स्थितियां हैं। रिलायंस मुझे लगता है कि थोड़ा संभलने की कोशिश कर सकता है। दूसरी दो स्थितियां क्या हैं?
जिनके कारण दिक्कत आ सकती है वो है बैंकिंग सेक्टर का ना चलना। उसमें भी hdfc bank और आईसीआईसीआई बैंक कल भी नहीं चल रहे थे, आज भी अगर नहीं चले तो भाई इक्कीस पाँच सौ के नीचे हम nifty को भी देख सकते हैं। दूसरी चीज, अगर आईटी ने भी साथ नहीं दिया, आईटी मुझे लगता है कि थोड़ा निराश कर सकता है, तो हम उस स्थितियों में इक्कीस पाँच सौ के नीचे जा सकते हैं। बट अगर रिलायंस संभाल ले तो फिर सब अच्छा हो सकता है। खैर, लेवल टू लेवल बात करेंगे। 21,500 के नीचे अगर हम जाना स्टार्ट करते हैं तो 21,440, 442 तक मुझे कहीं पे भी कोई सपोर्ट नजर नहीं आ रहा। 21,500 के नीचे 21,442, और अगर वो भी टूटा तो 21,399, 21,399 टूटता है तो 21,349, 350 तक के लेवल्स हमको डाउन साइड के लिए प्राप्त हो सकते हैं। अब अप साइड पे बात करते हैं, जब तक इक्कीस छह सौ पचपन क्रॉस नहीं करेगा, कुछ लोग कहेंगे साहब इक्कीस पाँच सौ बाईस पे क्लोजिंग हुई है, बिल्कुल हुई है इक्कीस पाँच सौ बाईस पे क्लोजिंग, लेकिन जब तक twenty one six fifty five cross नहीं करता अप साइड के लिए और सस्टेन नहीं करता उसके ऊपर, तब तक मैं बाय के बारे में नहीं सोच रहा। 21,655 के बाद सीधा सीधा मेरा लेवल आता है 21,698 का, 21,698 के बाद आता है 21,742 का, और अगर 21,742 भी ब्रीच हुआ तो 21,785, 786 तक के लेवल्स भी प्राप्त हो सकते हैं। अब आप कहेंगे साहब बजट है, बजट भी आ रहा है, तो बजट में क्या होने वाला है उसके बारे में भी सुन लो। सबसे ज़्यादा प्रश्न मेरे से पूछे जा रहे हैं साहब ये बजट में क्या होने वाला है। तो प्लीज़ अंडरस्टैंड, बजट जो है ये कोई फुल बजट नहीं है, ये वोट ऑन अकाउंट है। वोट ऑन अकाउंट में क्या होता है, अगले दो महीने के लिए एक बजट होता है कि भाई इतना हमारा गवर्नमेंट का खर्चा है, वो पास करवाना होता है उन्होंने पार्लियामेंट में, और कुछ नहीं होता। और बाकी अब ये सरकार ऐसी है भैया कुछ भी अनाउंस कर भी सकती है क्योंकि आगे इलेक्शन है। बाकी मुझे ऐसा लगता नहीं है कि कुछ भी ये लोक लुभावन वादे करेंगे, क्योंकि इनको लोक लुभावन वादे करने की ना तो आदत है ना इनको जरूरत लग रही है, क्योंकि आपको पता है ब्रूट मेजॉरिटी से हैं। और बाकी अब तो तकरीबन तकरीबन मुझे तो अब तो बहुत इक्का दुक्का स्टेट्स ही दिखते हैं जहां पे अब ये नहीं रहे। अब ठीक है वो कर्नाटका हो गया, पंजाब हो गया, दो एक और स्टेट्स हैं जहां पर अभी इनका कोई वो नहीं है, अदरवाइज सब जगह है। तो it's a brute majority and chances are good that 2024 में भी ये रिपीट करेंगे, चांसेस आर गुड। मतलब वो इस, ये मेरा सब्जेक्ट नहीं है, एनीवेज करें ना करें वो एक अलग बात है, वो मेरा सब्जेक्ट ही नहीं है, ठीक है। तो मुझे नहीं लगता कि बजट में कोई बहुत कुछ खास होने वाला है। हाँ, वॉलेटिलिटी इतनी रहेगी कि जो भी बाय करके बैठे होंगे, कॉल बाय करके, पुट बाय करके, वो सिर्फ और सिर्फ प्रीमियम मीटिंग करवा के अपना खत्म करेंगे, मामला खत्म करेंगे और कुछ नहीं होगा। ठीक है, अब बात कर लेते हैं bank nifty की। bank nifty की एक्सपायरी है दोस्तों, ये याद रखिएगा, मैंने ऑलरेडी सबसे पहले यही डिस्कस किया कि bank nifty जो होल्ड करके गए हैं उनके लिए दिक्कत भरा सबब हो सकता है। फ्लैटिश टाइप ओपनिंग हो सकती है, थोड़ा बहुत सौ पचास, अगर सौ पचास क्या डेढ़ सौ, दो सौ से डेढ़ सौ से दो सौ पॉइंट ऊपर नीचे भी ओपनिंग हुई ना, तो भी जो होल्ड करके गए उनको कुछ मुझे नहीं लगता मिलेगा। प्रीमियम्स इतने हैवी थे, आज सुबह सुबह ओपनिंग में प्रीमियम्स बहुत कम हो जाएंगे उस मुकाबले जो कल थे। तो खैर चलिए बात कर लेते हैं कि भाई कल हम 45,367 पर क्लोजिंग दिख रही है हमको, एवरेज क्लोजिंग 45,367 आई है। 45,500 सबसे बड़ा रेजिस्टेंस, 45,500 पे सबसे बड़ा रेजिस्टेंस है। ठीक है जी। 45,400 कल चेंज इन ओआई देखोगे तो आप हिल जाओगे, कहोगे कि 75,000 से ज्यादा कॉन्ट्रैक्ट, 75,411 न्यू कॉन्ट्रैक्ट्स राइट किए गए, यानी 45,500 पर भी कॉल राइटर्स खड़े हैं। दैट मीन्स 45,400, 500, 600, 700 सब पे कॉल राइटिंग बहुत ही स्ट्रांग हुई है। 45,400 भी बहुत बड़ा रेजिस्टेंस है। अब अब डाउन साइड पे, पुट साइड पे देख लेते हैं कि पुट साइड पे कहां पे सपोर्ट्स हैं। पुट साइड की अगर सपोर्ट की बात करूं तो मुझे लगता है कि पैंतालीस दो सौ एक सपोर्ट है, 45,200। अगर ये 45,200 ब्रीच होता है तो फिर एक 45,000 सपोर्ट है। 45,100 पर भी कोई बहुत पुट राइटिंग स्ट्रांग नहीं है। 45,200 टूटेगा अगर तो फिर 45,000 तक का एक हमको डाउन साइड पे मुझे लगता है 45,200 टूटेगा तो 45,000 भी इतना बड़ा सपोर्ट नहीं है, क्योंकि चेंज इन ओआई में 22,688 तो कल नए कॉन्ट्रैक्ट लिखे गए। उसके बाद है 44,800, साहब 45,000 टूटा तो 44,800, और 44,800 टूटा तो फिर तो भैया मैं है मैं, फिर तो 44,500 पर भी कोई बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट मुझे नहीं नजर आता। फिर तो सीधा सीधा 44,200 तक के लेवल्स डाउन साइड पे अभी as per the option chain नजर आते हैं। डाउन साइड की बात की अभी तक मैंने कि अगर 45,200 के नीचे जाना स्टार्ट करता है तो 45,000 आ सकता है, 45,000 टूटा तो 44,800 तक के लेवल्स हैं, और 44,800 टूटा तो 44,500 भी कुछ नहीं है, फिर तो भैया अच्छा खासा डाउन साइड दिख सकता है। एनीवेज अपसाइड की बात कर लेते हैं। अपसाइड पे अब आपको ये पता है कि पैंतालीस चार सौ, पैंतालीस पाँच सौ दोनों पे रेजिस्टेंस है। 45,500 अगर हमने ब्रीच कर दिया, पैंतालीस पाँच सौ ब्रीच किया तो ये समझ लीजिएगा फिर उसके बाद हमारे लिए 45,800 तक कोई ऐसा रेजिस्टेंस नहीं नजर आ रहा।
45 500 550 के ऊपर हमने जाना अगर स्टार्ट किया तो 45 800 तक कोई बड़ा रेजिस्टेंस नजर नहीं आ रहा, ठीक है जी। और पैंतालीस आठ सौ क्रॉस कर लिया तो भाई फिर तो 46,000 का ही बड़ा रेजिस्टेंस हमको नजर आता है। और बाई चांस अगर 46,000 भी ब्रीच हो गया अपसाइड के लिए तो भाई फिर एक शॉर्ट कवरिंग आ सकती है जो हमको लेके जा सकती है 46,100 और 46,400, 360, 370 तक के लेवल्स के लिए भी अपसाइड में देखने को मिल सकती है। बट आपको ध्यान क्या रखना है कि कई बार ऐसा होता है कि मैनेजमेंट ऑफ इंडेक्स होती है, आईसीआईसीआई बैंक तेज कर दिया, hdfc bank को मंदा कर दिया, या hdfc bank तेज कर दिया, आईसीआईसीआई बैंक को मंदा कर दिया। अब अगर ऐसा हो रहा है तो उसमें प्रीमियम मीटिंग के सिवाय और कुछ नहीं होगा। अब आप कहेंगे साहब इन्हीं दो बैंक्स का नाम क्यों लिया? इन बैंक्स का नाम इसलिए लिया क्योंकि वेटेज सबसे ज्यादा इन्हीं का है। तो जिस दिन bank nifty की एक्सपायरी हो ना, खास करके उस दिन इन दोनों बैंक्स पर भी नजर रखा करो चार्ट पे। और आप पीछे अगर रिकॉर्ड भी देखोगे उठा के तो आपको कई बार दिखेगा, अभी पिछले महीने में ही कई बार दिखेगा कि एक बैंक को ऊपर को लेके जाया जाता था तो उन्हीं उसी टाइम फ्रेम में उसको दूसरे को नीचे को लेके आते थे। तो that is called management of index. उसमें राइटर्स को पैसा बनता है, बायर बुयर को तो भैया कितना पैसा बनता है वो आप लोगों को पता ही है, ठीक है। तो ये हुई bank nifty की बात। nifty के बारे में भी बात कर चुका हूं। nifty में IT को चलना पड़ेगा, बैंक्स को चलना पड़ेगा, और रिलायंस ने अगर जरा सा भी दबाव डाल दिया, रिलायंस का दबाव देखना बहुत जरूरी है। क्यों? प्रॉब्लम कहाँ है? अगर आप क्रूड भी देखोगे, Crude Oil का एक बार देख लेता हूं कि क्या सिचुएशन चल रही है Crude Oil पे। Crude Oil सवा परसेंट ऊपर है। Crude Oil कल अगर आप देखोगे तो Crude Oil is bullish. तो Crude Oil का असर, सीधा सीधा असर किस पे आता है? Crude Oil का असर रिलायंस पे पड़ेगा, एशियन पेंट्स जैसे स्टॉक्स पे पड़ेगा। और Crude Oil अगर तेज चलता है तो bank nifty पे भी उसका इम्पैक्ट तो पड़ता ही है। तो भाई ये हुई आज का हमारा nifty bank nifty की छोटी सी एक समरी कि क्या हो सकता है। लेकिन ध्यान दीजिएगा कि हम सेबी रजिस्टर्ड नहीं है। जो भी बातचीत यहाँ हुई है, जो भी कंटेंट है इस चैनल पर, ये सिर्फ एकेडमिक पर्पसेस के लिए, इसका बाय सेल की सलाह से कोई लेना देना नहीं है। दोस्तों पुणे में हो रहा है Seminar 4 फरवरी 2024 को, रविवार वाले दिन, जो आने वाला रविवार है उस दिन पुणे में Seminar है। जो भी आना चाहे खुशी से आ सकता है। फुल डे का प्रोग्राम रहेगा, काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा, जिसमें कि ऑप्शंस ट्रेडिंग सीखने को आपको सबसे पहले ऑप्शंस ट्रेडिंग के बारे में बातचीत की जाएगी, स्टॉक सिलेक्शन के बारे में बातचीत की जाएगी, किस तरह से हमको रिजल्ट्स का एनालिसिस करना है उस पर बातचीत की जाएगी। एंड my dear friends, कुछ स्ट्रैटेजी भी देने वाला हूं वहां पर। क्वेश्चन एंड आंसर सेशन तो होगा ही होगा, पूरे दिन का कार्यक्रम है तो लंच का भी अरेंजमेंट किया गया है। Morning, evening tea and lunch along with lunch. सुबह 9 बजे से शाम को 5:30 तक के का बुक कर रखा है, प्रोग्राम है, तो आप लोग जल्द से जल्द रजिस्टर कीजिएगा। रजिस्ट्रेशन फ़ी है थ्री थाउजेंड रुपीज़, जो कि आप PhonePe, Paytm, Gpay on seven eight three four eight seven six seven three six, I repeat seven eight three four eight seven six seven three six पर भेज सकते हैं। ये डिस्क्रिप्शन में भी दे रखा है नंबर, डिस्क्रिप्शन में डिटेल भी दे रखी है। आशीष प्लाजा होटल है, Fergusson road, Fergusson college road जो है वहाँ पर पुणे में, तो आप लोग सभी रजिस्टर कर सकते हैं। तो रजिस्ट्रेशन जिन्होंने किया है ऑलरेडी उन सबको मैंने कल इनवाइट भेज दिया। अगर किसी को इनवाइट नहीं मिला है तो प्लीज़ मुझे व्हाट्सएप पर मैसेज कर दे। तो इसके साथ ही मैं आप लोगों से इजाज़त चाहूँगा और आप सबको बोलूँगा good luck for the day, bye bye.